हरे कृष्णा। बहुत सारे लोग कहते हैं और बहुत सारे वीडियो के माध्यम से हम देख पाते हैं कि हर इंसान सोचता है कि ये जो जीवन मिला है ये भोग करने के लिए मिला है, खूब एंजॉय करो, खूब खाओ पियो, उसके बाद किसने क्या देखा है, क्या होगा कौन जानता है, कोई नहीं जानता, सब बेकार की बातें हैं। क्या करो, केवल भोग करो, इंद्रिय तृप्ति करो और खुश रहो। क्या ये सही है? तो आज हम सीखेंगे कि जो मनुष्य जीवन है भोग के लिए है या तपस्या के लिए। अगर हम पहले माने कि मनुष्य जीवन भोग के लिए भी बना है तो, तो जब हम भोग करते हैं भौतिक वस्तुओं को अपनी इंद्रिय तृप्ति की इच्छा के लिए यूज़ करते हैं तो भी हम उससे लाभ नहीं उठा पाते। उससे भी हमें क्या बहुत सारी सफरिंग्स मिलती हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स मिलती हैं, बहुत सारी समस्याएं मिलती हैं। अगर हम चाह रहे हैं भोग करना लेकिन फिर भी हम भोग नहीं कर पा रहे, अल्टीमेटली जो आनंद है वो हमारी सफरिंग्स का कारण बनता है। ये जो भोग करते हैं हम टेम्परेरी है, हम कभी संतुष्टि नहीं होते, कुछ देर के लिए होता है उसके बाद खत्म हो जाता है। जैसे मान लो हमें कुछ रसगुल्ला खाना है तो कुछ देर तक उसमें टेस्ट आएगा, लेकिन बाद में क्या है धीरे धीरे वही हमारे लिए फ्रस्ट्रेटिंग हो जाएगा। इल्यूजरी है, भ्रमित करने वाला है। जो भोग हम करते हैं वो भ्रमित करने वाला है। हमें लगता है कि इससे मुझे आनंद मिलेगा, खुशी मिलेगी, लेकिन वास्तव में उससे मुझे आनंद नहीं मिलता। दूर के ढोल सुहावने होते हैं, हमने सुना है। तो दूर से हमें ऐसा लगता है कि मैं अगर इस चीज़ को प्राप्त कर लूँगा तो मुझे इसमें आनंद प्राप्त होगा, लेकिन वास्तव में वो भ्रम की तरह है। जैसे मिराज, रेगिस्तान में मिराज दिखाई देता है एक हिरन को, एक स्थान से दूसरे स्थान पर वो पानी को देखता है, लेकिन जब उस स्थान पर पहुंचता है तो उसको लगता है नहीं, यहाँ तो वास्तव में पानी है ही नहीं। तो इसी तरह जो हमारा भी आनंद है, जो भौतिक सुख है, जो हम भोग करने का प्रयास कर रहे हैं, तो वो भी हमें भ्रमित करने वाला होता है। हमें लगता है कि इससे सुख मिलेगा, लेकिन वास्तव में सुख नहीं मिलता है। तो ये भोग करने में प्रॉब्लम्स हैं। सो क्या कारण है कि हम भोग सही से नहीं कर पा रहे? जिस प्रकार कोई व्यक्ति अगर बीमार है और हॉस्पिटल में एडमिट है, तो उसको अगर आप अच्छे अच्छे व्यंजन खाने के लिए दोगे, पकौड़े खाने के लिए दोगे, तो उसे वो एंजॉय नहीं कर पाएगा। वो सब कहेगा नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं खाना, क्योंकि बीमारी की हालत में वो कुछ भी खाएगा उसको एंजॉय नहीं कर पाएगा। तो इसी प्रकार हम भी इस भौतिक संसार में बीमार अवस्था में हैं।
और इस बीमार अवस्था में हम कुछ भी एंजॉय करते हैं, भौतिक वस्तुओं को भोग करना चाहते हैं, तो उसका हम भोग नहीं कर पाते, हमें प्रॉब्लम्स होती हैं। और जिस प्रकार अगर बीमार व्यक्ति, अगर डॉक्टर ने मना किया ऐसी चीज़ें नहीं खानी, अगर वो ज़बरदस्ती खाता भी है तो क्या होगा, उसकी बीमारी और बढ़ेगी, कम नहीं होगी, वो बीमारी बढ़ेगी। तो अगर उसको उन भौतिक वस्तुओं का भी भोग करना है तो क्या करना पड़ेगा, पहले उसको ठीक होना पड़ेगा। डॉक्टर बोलेगा पहले ठीक हो जाओ, फिर इन वस्तुओं को आप भोग कर सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। लेकिन जब तक बीमार है तब तक वो नहीं कर सकता। इसी प्रकार इस संसार में हम बीमार अवस्था में हम रोगी हैं, तो इसीलिए अगर इस संसार में हम कुछ भोग करने का प्रयास कर रहे हैं तो हम उसको एंजॉय नहीं कर पा रहे। जो आनंद मिलना चाहिए नहीं मिल रहा, क्योंकि हम बीमार हैं। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा हमको, इस बीमारी से बाहर आना पड़ेगा। जब हम बीमारी से बाहर आ पाएंगे तो हम वास्तव में भोग कर भी पाएंगे। तो पहले क्या है, हमें तपस्या करनी पड़ेगी। अगर आपको बीमारी से सही करना है, बीमारी को दूर करना है, तो हमें तपस्या करनी पड़ेगी। जो चीज़ें हमें वस्तुएं खाने में अच्छी लगती हैं, डॉक्टर ने मना किया वो नहीं खानी आपको, अगर खाएंगे तो और बीमारी बढ़ेगी। तो इसीलिए हम तपस्या करेंगे तो ठीक हो पाएंगे, तब इन भौतिक वस्तुओं का भी भोग कर पाएंगे। तो इसीलिए जो मनुष्य जीवन है ये बीमारी से बाहर आने के लिए मिला है हमको, यानी तपस्या के लिए मिला है। कई बार लोग प्रश्न पूछते हैं कि नहीं, भगवान को थोड़ी ना आनंद आता है कि अपने भक्तों को कष्ट में देख के, इतने लोग पैदल चलते हैं, दंडवत परिक्रमा लगाते हैं, तो भगवान कैसे खुश हो सकते हैं? जैसे मान लो कोई पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों को दुख दे के वो खुश होंगे? कोई नहीं होंगे। तो ये सब बेकार की बात है। भगवान को ये तपस्या करना हमारा पसंद नहीं है। हम खूब नाचो गाओ, ऐश करो, खाओ पियो, भगवान ये चाहते हैं। तो हम देखते हैं अगर पेरेंट्स भी हैं, जब छोटा बच्चा स्कूल जाने का होता है तो रोता है, नहीं जाना चाहता, लेकिन फिर भी घर वाले उसको ज़बरदस्ती छोड़ के जाते हैं। घर वाले उसको ज़बरदस्ती स्कूल में छोड़ के जाते हैं, वो रो रहा है, तड़प रहा है, तो घर वाले उनको परेशानियां, दुख में देख रहे हैं। क्यों देख रहे हैं? क्या उनको अच्छा लग रहा है? नहीं, उनको अच्छा नहीं लगता। लेकिन उनको पता है कि अगर जो मैं दुख अभी इस समय वो ले रहा है, आगे फ्यूचर में वो काम आएगा उसके, अगर नहीं पढ़ेगा तो कुछ नहीं कर पाएगा। तो अभी वो जानबूझ के उसे सफरिंग्स दे रहे हैं, वो नहीं चाहते लेकिन जानबूझ के दे रहे हैं, क्योंकि इस तपस्या जो है जीवन इसका आगे अच्छा करेंगे। तो उसी प्रकार भगवान को पता है कि जो भी हम तपस्या करते हैं इस जीवन में, उससे हमारा प्योरिफिकेशन होगा, शुद्धिकरण होगा। हमारे अंदर से जितने भी रोग हैं, काम, क्रोध, मोह, लोभ, मद, मत्सर, ये सारे दूर होंगे। कब? जब हम बीमारी का इलाज करेंगे, हैं, तपस्या करेंगे, मेडिसिन लेंगे, परहेज करेंगे, तब ये चीज़ें बाहर होंगी।
और जब ये चीज़ें बाहर हो जाएंगी तब हम इन भौतिक वस्तुओं का भी भोग कर पाएंगे, अन्यथा हमें उनमें सफरिंग सी दिखाई देगी, खाली हमारी समस्याओं का ही कारण बनेगा। तो इसीलिए भगवान खुश नहीं होते, लेकिन भगवान को पता है कि तपस्या करेगा तो इसका शुद्धिकरण होगा। तो इसलिए जो मनुष्य जीवन है वो तपस्या के लिए बना है, ना कि एंजॉयमेंट के लिए, भोग करने के लिए। इसीलिए ऋषभदेव भगवान कहते हैं कि ये जो जीवन है ये क्या है? तपस्या के लिए। तपो दिव्यम पुत्र का एक सत्वम, तप दिव्य तपस्या। तपस्या तो बहुत सारे लोग करते हैं, हैं? आंदोलन में बैठ जाते हैं, निर्जल पानी नहीं पीते, लेकिन वो जो तपस्या है वो क्या है? अपने ही इंद्रिय तृप्ति के लिए है, अपना सुख प्राप्त करने के लिए। इसीलिए ऋषभदेव कहते हैं तपो दिव्यम, ये जीवन है दिव्य तपस्या के लिए। दिव्य तपस्या मतलब भगवान की प्रसन्नता के लिए तपस्या करना। एकादशी पे हम व्रत रखते हैं तो भगवान की तपस्या कर रहे हैं, भगवान के धाम जा रहे हैं, परिक्रमा कर रहे हैं नंगे पैर, तो भगवान की प्रसन्नता के लिए तपस्या कर रहे हैं। अपना कोई सुख नहीं है उसमें, हमारा क्या है? भगवान की प्रसन्नता देख रहे हैं। तो इसीलिए ये जो जीवन है ये भोग के लिए नहीं बना है, ये तपस्या के लिए बना है। और तपस्या भी कैसी? तपो दिव्यम, दिव्य तपस्या मतलब भगवान की प्रसन्नता के लिए हमें तपस्या करनी है। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.